इंडिया का सबसे बड़ा reality show Bigg Boss season 18 की शुरुआत हो गई और धमाकेदार तरीके से हुई।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
Rajat dalal जो एक बहुत ही ज्यादा वायरल सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, की एंट्री हो गई है और रियल लाइफ में उनकी जो इमेज है कुछ ऐसी उम्मीद कर रहे हैं कि BIGG BOSS के अंदर भी चाहे, क्योंकि BIGG BOSS को भी चाहिए कि वो बकचोद वाले लोगों को वहां पे डालना चाहती है, जो फाइट दे, जो एकदम कहते हैं ना ड्रामा चाहिए, क्योंकि रियलिटी शो में लोग लड़ना झगड़ना यही सब चाहते हैं।
आपकी बात बिल्कुल सही है।
तो वहां पे सीधे लोगों का जमाना नहीं है और rajat dalal की एंट्री से कहीं ना कहीं BIGG BOSS की टीआरपी पहले दिन से ही बूम हो चुकी है।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
खैर टीआरपी की बात करें तो salman khan के होते हुए BIGG BOSS की टीआरपी हर साल बढ़ती चली गई है। salman khan मतलब BIGG BOSS, और ये 18वां सीजन सक्सेसफुल, मतलब 18 सालों से इतना हिट हो रहा है कि इसका ओटीटी वर्जन भी लाना पड़ा और ओटीटी वर्जन भी कमाल का रहा। एलविश यादव फुकरा इंसान वाला सीजन ने तो प्लेन ही क्रैश कर दिए,
बात तो सही है। <laughs>
सारा सिस्टम हैंग कर दिया है एकदम। कहते हैं ना कि लोगों ने कहा कि वाह यार इतना ज्यादा सक्सेसफुल, और लोगों ने पसंद भी किया। और इसी तरीके से हर साल कहीं ना कहीं ये चीजें बढ़ती चली गई, लोगों के लिए वो क्रेज बढ़ता चला गया। सिद्धार्थ शुक्ला का सीजन हो जो आज तक का सबसे बड़ा हाईएस्ट जो कहते हैं ना टीआरपी वाला सीजन था, उसको आज भी लोग रिपीट में देखते हैं। आसिम रियाज के साथ उनकी फाइट हो या फिर जो इस तरीके से पूरा गेम चला उनका, वो मजेदार देखने को मिला। और ऐसी के तर्ज पे ये शो भी नए सीजन के साथ अब आ चुका है। यहाँ पे बहुत सारे कंटेस्टेंट बन के आए हैं, स्वामी जी भी आए हैं, बहुत सारे और भी आपको देखने को मिलेंगे। पर एक अच्छी सबसे बड़ी बात यह लग रही है कि सोशल मीडिया जो इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर है या फिर यूट्यूबर्स है, इनका हमेशा से इन शो में बहुत ज्यादा क्रेज रहा है।
क्या बात कर रहे हैं?
लाइक टीवी सीरियल जो सालों से बनाते आए हुए हैं, मूवीज में भी जो काम कर चुके हैं, वो लोग भी अगर आते हैं ना इस शो में तो उनको इतना प्यार नहीं मिलता जितना हम जैसे लोग जो है सोशल मीडिया पे वर्क करते हैं या फिर यूट्यूब इंस्टाग्राम पे, इनको वो प्यार मिलता है।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
हाँ, एक बात अलग है कि इस शो में एंट्री नहीं मिलती हर किसी को, क्योंकि यहां पे चाहिए कि जो कहीं ना कहीं कंट्रोवर्सी कर चुके हैं रियल लाइफ में, कुछ लड़ाई झगड़े किसी विवाद में फंसे हो, उन लोगों को ज्यादा BIGG BOSS वाले उठा के ले जाते हैं, क्योंकि BIGG BOSS को भी तो शो हिट करवाना है।
तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं।
लोग ऐसे भी निगेटिविटी को बहुत ज्यादा बढ़ चढ़ के देखते हैं। आप देख लो अभी जो सोशल मीडिया पे जब फाइट चल रही थी, एक दूसरे को लोकेशन लोकेशन भेज रहे थे, लोग पागल हो चुके थे। और यही बात जब rajat dalal की एंट्री हुई, यही बताया कि मैंने इंडिया के लिए जब बहुत सारे मेडल जीते तब मुझे किसी ने नहीं देखा, लेकिन जब मेरी बैड बॉय इमेज, कंट्रोवर्सी हुई, लड़ाइयां हुई, मैं गिरफ्तार हुआ, हथकड़ी लगी, तो हर किसी ने मुझे सर्च किया और देखने की कोशिश की।
मजा आया।
यही बताता है कि आज की दुनिया में लोग क्या चाहते हैं, और इसी से इन्फ्लुएंस होके कहीं ना कहीं बहुत सारे लोग वो चीजें जो होते हैं ना, एक सच्चाई, ईमानदारी और सही से रहने वाला, वो रास्ता छोड़ के कहीं ना कहीं कंट्रोवर्सी की तरफ जा रहे हैं। और ये ऑब्वियस है, अगर जिस चीज से आपको बहुत ज्यादा फेम, नाम, पैसा सब कुछ मिलने लगे तो लोग वो पाथ को छोड़ के दूसरे पे ही मूव करेंगे ना।
लेकिन वो सबसे हटके सबसे बड़ी अच्छी बात है कि अब BIGG BOSS जैसे बड़े मंच पे लोग फ़िल्म या फिर सीरियल में काम करने वाले से ज़्यादा यूट्यूब और सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंसर्स को ज़्यादा पसंद करते हैं, उनको ज़्यादा चाहते हैं। और ये चीज़ साफ़ देखने को मिलता है rajat dalal के आते ही, एंट्री के साथ ही लोगों ने BIGG BOSS को, को देखना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि जो जियो सिनेमा का जो सोशल मीडिया है, इंस्टाग्राम पे बहुत सारे कंटेस्टेंट की एंट्री दिखाई गई रील काट के, उसमें सबसे ज्यादा व्यू भी गया तो rajat dalal के ऊपर। तो आप सोच सकते हो कि लोग किस तरीके से प्यार करते हैं सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर को।
Thanks, love you.
फर्क नहीं पड़ता कि वो किस तरीके से एज ए सोशल मीडिया पे क्या दिखा रहा है, बस ये है कि लोग कनेक्ट कर जाते हैं कहीं ना कहीं। और ये एक अच्छी बात लगती है मुझे, और यही चीज मुझे सबसे खास बात लगती है कि आज के टाइम पे हर एक नॉर्मल इंसान उठ के अपना कैमरा लेके बना सकता है, सोशल मीडिया पे छा सकता है, लोगों से पर्सनली कनेक्ट कर सकता है और प्यार ले सकता है। वो टीवी सीरियल जहां पे आपको कहते हैं ना कि एक नेपोटिज्म है या फिर जान पहचान या बहुत सारी चीजों की जरूरत होती है, ऐसी जरूरत ही नहीं है। हर आम आदमी एक सेलिब्रिटी बन सकता है अगर उसमें पोटेंशियल है, टैलेंट है, तो अपने परफॉर्म करके अपने रील के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से अपने नाम को बना के ऐसे बड़े-बड़े शोज में जा सकते हैं। तो बाकी आप लोग कमेंट में बताओ ये सीजन में आपका फेवरेट कंटेस्टेंट कौन है, जो भी राय है कमेंट में बताइएगा। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। बाय।